हेलो फ्रेंड्स, मैं अंकित अपने चैनल एक्सप्लोर इंडिया में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मेरा जो आज का वीडियो है वो है Uttarakhand का एक बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन Kausani. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Kausani हिमालय की गोद में बसा और बर्फ की चादर से ढका Kausani प्रकृति की किसी खूबसूरत पेंटिंग की तरह लगता है। Uttarakhand का यह फेमस टूरिस्ट प्लेस यहाँ आने वाले टूरिस्ट को अपनी सुंदरता से मंत्रमुग्ध कर देता है। यहाँ के हरे भरे जंगल, ऊंचे ऊंचे पहाड़, बिल्कुल साफ और नीला आसमान, खूबसूरत झील और न जाने ऐसे कितने खूबसूरत नज़ारों की वजह से यह प्लेस असंख्य टूरिस्ट की पसंदीदा जगह बन गई है। फ्रेंड्स, यहाँ के प्राकृतिक नज़ारे और धार्मिक स्थल टूरिस्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेते हैं। सो, आइए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे ऐसे कौन कौन से खूबसूरत प्लेसेस हैं जिनको देखकर टूरिस्ट उसकी ओर अट्रैक्ट हो जाते हैं। Rudhradhari falls and caves. Rudhradhari falls and caves Kausani से बारह किलोमीटर के डिस्टेंस पर Kausani अल्मोड़ा रोड पर स्थित है। इस स्थान को अपना नाम शिव के अन्य नाम रुद्र और भगवान विष्णु के अन्य नाम हरि से मिला है। रुद्रधारी फॉल्स हरे भरे जंगलों और वृक्षों से घिरा हुआ है। यह प्लेस इतना खूबसूरत है कि यहाँ के नेचुरल ब्यूटी टूरिस्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेती है। फ्रेंड्स, इसीलिए भारी संख्या में लोग यहाँ पर पिकनिक मनाने अपनी पूरी फैमिली के साथ आते हैं और जो टूरिस्ट एडवेंचर लवर्स होते हैं वो रुद्रधारी गुफाओं में ट्रैकिंग के लिए भी जाते हैं। ग्वालदम। फ्रेंड्स, ग्वालदम गढ़वाल और कुमाऊं के बीच बसा एक बहुत ही सुंदर गांव है। यह गांव Kausani से चालीस किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। यह गांव जंगलों और कई छोटी और सुंदर झीलों से भरा हुआ है। ग्वालदम विलेज हिमालयन रेंज में कई ट्रैकिंग पीक्स का स्टार्टिंग पॉइंट भी है। फ्रेंड्स, इस खूबसूरत प्लेस से आप त्रिशूल और नंदा देवी जैसे पीक्स के कुछ मनोरम सीन्स को भी देख सकते हैं। Trek in Pinnath. Friends, Kausani से पाँच किलोमीटर की ट्रैकिंग कर टूरिस्ट पिन्नाथ पहुंच सकते हैं। यह यहाँ के पिन्नाथ टेम्पल के लिए जाना जाता है। यह मंदिर भैरव बाबा को समर्पित बहुत ही फेमस मंदिर है। हर साल अक्टूबर में यहाँ एक प्रसिद्ध मेले का आयोजन भी किया जाता है जिसमें भारी संख्या में लोग इकट्ठे होते हैं।
Baijnath temple. Baijnath Kausani city से करीब बीस किलोमीटर के डिस्टेंस पर स्थित है। यह टेम्पल कौसानी का एक फेमस रिलीजियस प्लेस है। ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर लगभग एक हज़ार साल पुराना है और इस मंदिर को केवल एक रात में बनाया गया था। यह मंदिर भगवान शिव और माता पार्वती को समर्पित है। फ्रेंड्स, यहाँ की मूर्तियों को देखकर ऐसा लगता है जैसे अभी ये बोल पड़ेंगी। यहाँ पर टूरिस्ट काफ़ी संख्या में पहुँचते हैं। Kausani tea estate. Friends, Kausani से पाँच किलोमीटर के डिस्टेंस पे Kausani tea estate दो सौ आठ हेक्टेयर एरिया में फैली एक खूबसूरत प्लेस है। Kausani tea estate एक ऐसी जगह है जो नेचर और टी लवर्स के लिए एक स्वर्ग के समान है। फ्रेंड्स, इस जगह पर आकर आप खुद को नेचर के काफ़ी करीब पाएंगे। यहाँ पर आप डिफरेंट टाइप्स के चाय को देख सकते हैं और उसे परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, Uttarakhand की फेमस गिरियास टी का उत्पादन यहीं होता है। इस खुशबूदार चाय को विदेशों में भी एक्सपोर्ट किया जाता है। Sumitra Nandan Pant museum. Sumitra Nandan Pant museum एक कलात्मक म्यूजियम है जो अपने आप में एक अलग ही दुनिया है। कौसानी में जन्मे सिद्ध हिंदी कवि को समर्पित यह म्यूजियम कौसानी का एक फेमस टूरिस्ट प्लेस है। यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी में उनकी बुक्स का एक बड़ा कलेक्शन कांच की अलमारियों में रखा गया है। फ्रेंड्स, हर साल सुमित्रा नंदन पंत जयंती के मौके पर म्यूजियम में एक काव्य चर्चा का आयोजन किया जाता है। Star Gate observatory. Star Gate observatory एक मैजिकल प्लेस है जो आपको ग्रहों, नक्षत्रों, चंद्रमा, तारा समूहों, आकाशगंगाओं आदि खगोलीय चीज़ों के ऑब्जर्वेशन करने का मौका प्रदान करती है। यहाँ पर आपको एक शांत प्लेस, थीम्ड कैफे और खगोल विज्ञान का म्यूजियम भी देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, यह प्लेस अपने फैमिली के साथ कौसानी घूमने का एक बेस्ट प्लेस है। अनाशक्ति आश्रम। अनाशक्ति आश्रम कौसानी का एक फेमस टूरिस्ट प्लेस है। इस आश्रम को गांधी आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स, स्वतंत्रता आंदोलन के समय गांधी जी यहाँ पर दो दिन के लिए आए थे, पर यहाँ की खूबसूरती देख वह यहाँ पर चौदह दिन तक रुक गए और अनासक्ति योग बुक को पूरा कर डाला। इसी कारण यह आश्रम महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए बनाया गया है। फ्रेंड्स, इसलिए महात्मा गांधी जी के अमर कृति अनासक्ति योग के नाम पर इस प्लेस को अनासक्ति आश्रम का नाम दिया गया।
सोमेश्वर। फ्रेंड्स, Kausani में ग्यारह किलोमीटर डिस्टेंस पर बसा सोमेश्वर एक फेमस प्लेस है। यह शहर भगवान शिव के मंदिर के लिए जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण चंद्र साम्राज्य के संस्थापक राजा सोमचंद्र ने करवाया था। फ्रेंड्स, भगवान शिव का मंदिर होने के कारण यहाँ सावन महीने में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। इसके अलावा आम दिनों में भी यहाँ पर काफ़ी संख्या में श्रद्धालु भगवान शिव के दर्शनों के लिए पहुँचते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये था Uttarakhand का एक बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन Kausani. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।